तो वही मैं आज आपके साथ शेयर करने वाले हूँ आपके बच्चो के कपड़े आपको किस तरह से वाश करने हैं मतलब क्या-क्या चीज़े आपको ध्यान में रखनी हैं आपके बच्चो के कपड़े वाश करने की टाइम और क्या-क्या step आपको follow करनी है आपके बच्चों के कपड़े wash करने के डाएं तो वही मैं आज आपके साथ share करूँगी और इस वीडियो में ये सारी चीज़े cover होंगी कि क्या-क्या आपको करना है आपके बच्चों के कपड़े wash करने के time तो जले फिर देखते हैं कि आपको आपके बच्चों के कपड़े wash कैसे करने है सबसे पहले आपको एक बाल्टी में पानी लेना है साधा पानी और जो भी आपके बच्चों के clothes है जैसे कि towel है, shirt है, t-shirts है, pants है ये सारे बच्चों के clothes है वो अच्छे से पानी में dip करके नीचोड लेने है क्योंकि अगर आपके छोटे बच्चे है, मतलब काफी छोटे बच्चे है आपके कभी-कभी उनको control नहीं होता है और bathroom तक जाने तक वो urine pass कर देते हैं के जाएंसे सबसे पहले आपको आपके बच्चों के साधी पाणी से वाश करने है और उसके बाद आपको आपके बच्चों के कपड़े, just how the detergent में वो है सोग करने के लिए रहा करने है यहाँ पर मैंने इसारे और साधी Mega से वाश कर लिये है और उसके बाद आभी डिटर्जन में सोप करने के लिए डालेंगे तो यहां पर मैं लिया है थोड़ी सा गुनगुना पानी थोड़ी सा गुनगुना पानी लेनाय है ज्यादा गरम पानी नहीं लेनाय, ईढ को उसमें एड़ करना है यह वहामा Arth का डिटर्जन तो ये बच्चों के लिए है specially क्योंकि आपके बच्चे काफी छोटे होते हैं और उनकी स्कीन काफी ज़दा अलग होती है क्योंकि उनकी स्कीन काफी ज़दा sensitive होती है तो इसी वज़ा से आपको उनके ही लिए जो special बने होते है प्रोड़क्ट वो ही यूज़ करने चाहिए हम उनके लिए जो भी प्रोड़क्ट बने होते हैं वाच्चों के लिए तो वह हमें ही यूज़ करने चाहिए तो यहाँ पर पानी में आपके कपड़े जितने हैं उसके अकॉर्डिंग आपको डिटर्जेंट जो है वो एक करना है कम हो तो कम एड़ करना है और आदा रखकन मैंने यहाँ पर डिटर्जंट एड़ किया है और आप देख सकते हो कितना दाद ज़ाग हो चुका है यहाँ पर और उसके बाद मैं अच्छ से कपड़े जो है वो भीगवने के लिए डाल दूँगी और उसके बाद इसे आदे घंटे तक रेस्ट होने देना है आदे घंटे तक इसे ऐसे ही छोड़ देना है क्योंकि ताकि वो जो डिटर्जंट है वो अपना काम कर सके यहाँ पर सारे कपड़े मैंने डाल दिया है तो यह अभी अपना काम करते रहेगा इसे हम लोग आदे घंटे तक छोड़ देंगे ऐसे ही और उसके बाद हमें इसको मशिन में डालना है यह जो डिटर्जंट है वो मामारत का डिटर्जंट है काफी अच्छा डिटर्जंट है मैं काफी दिनों से इसे यूज़ कर रहे हूँ इसे वज़े से मैंने सोचा चलो आपके साथ इसका रिव्यू शेयर कर दू और इसे कपड़े कैसे वाश करते हैं यह भी बता दू यह जो डिटर्जंट है यह स्पेशली बच्चों के लिए बनाया है यह है मामार्थ का प्लैंट बेस्ट लांडरी डिटर्जंट फॉर बेबीज और इस डिटर्जंट को आप जीरो प्लस के बच्चों के कपड़ों के लिए यूज़ कर सकते हो और आप लोगों को पता ही है मामार्थ यह कितना अच्छा ब्रैंड है और इनके सारे ब्राथ काफी ज़ के अच्छा लगते हैं तो आप ने अगर नहीं देखा है इनके जो प्राथ होते हैँ सारे नैचरल होते हैं और केमिकल फ्री होते हैं तो इसमें कोई भी कैमिकल अट नहीं होता है जैसे यसले, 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 फॉस्पेट, ब्लीज, फोम, बुस्टर्स और अप्टिकल ब्राइटनर्स इस तरह के केमिकल कोई भी एड नहीं है इसमें और इस प्रोड़क्त में आपको 200 ml की कौन्टेटे मिल जाती है इस डिटर्जन को यूज करने से आपके बच्चों के कपड़ों का कलर भी नहीं जाएगा आपके बच्चों के कपड़ों का कलर भी ये सेफ रखेगा और आपके बच्चों के कपड़ों से ये जम्स को हटाएगा और जो बदबू होती है कपड़ों में वो भी ये हटाएगा और बच्चों के कपड़ों के जिद्धी दाग भी ये हटाता है बच्चे है तो बच्चे कपड़े गंदे करेंगे ही वो खेलते हैं कुछ खाते पीते हैं तो जिद्धी दाग पढ़ी जाते हैं उनके कपड़ों है इसका तो काफी अच्छा है यह डिटर्जेंट आपके बच्चों के कपड़ों के लिए और इसमें जो भी इंग्रिडेंट है वो सारे नैसरल इंग्रिडेंट्स है जैसे के एक्वा प्लैंट बेस सर्फिक्टेंट्स कोको फैटे आसीड एमाइट सोडियम सिट्रेड सैट् हैो आप वीकपर सकते हो बच्चों सकते हो इस सारे कपड़े इससे ध्ट्रक्डवों के शींगत्स्थ फ्र्डणी जो प्राइस है वह भी काफी कम है आपके बजट में ही है इसकी जो प्राइज है वो है 199 रुपीज और आप अगर मेरा कूपन कोड यूज करते हो कांचन 20 तो आपको इस पे एक्स्टरा 20% और भी मिल जाएगा मामारत के वेबसाइट पे जो मेरा कूपन कोड है कांचन 20 ये सिफ मामारत के वेबसाइट पे ही य इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर चेक कर लेना और मेरा कूपन कोड यूज करोगे तो एक्स्टा 20% और भी मिल जाएगा आपको इस प्रोड़क्ट पे मामारत के वेबसाइट पे आदे घंटे के बाद आपक अधिवाट्रियल प्रोपरटिक्ज है तो इसी वज़ए से वो डिटर्जन फी बैक्टरिया को खतम करेगा तो इसी वज़ए से एक्स्ट्रा आपको कोई भी चीज आड़ करने की ज़रूरत नहीं है वैसे हम लोग अपने बच्चों के कपड़ों में डेटॉल वगरा या स पड़ों में आपको दिख रही है काफी ज़ादा गंदा हो रखा है पानी बच्चों के जिद्धी दागों को यह इसीली पड़ाता है और आप देख सकते हो ऐसे ही आप देख सकते हो पानी कितना ज़ादा हो रखा है तो मुझे तो यह डिटर्जन पसंद आया तो जैसे कि कुछ Web और बढ़ों के उसी वज़े से उसे वह प्रॉब्लेम हो रहा है तो इसी वज़े से में बच्चो यह अलग धोरी उर्डिटरजन के लिए उनके मतलबढ़ कीलिए जो सीफ डिर्जन होता है वही यूजक रही हूँ। मwałीं पूरा स्वाल गया है मत 특히 बिल्कूल já और गाइस मैं बातों बातों में आपको इस ब्राइंड की खासियत ही बताना बूल गई इस ब्राइंड की खासियत यह है कि यह जो ब्राइंड है वो प्लास्टिक पॉजिट्व ब्राइंड है मतलब जितना प्लास्टिक यह यूज करते है उससे ज्यादा प्लास्टिक रिसा आपको आपने नेक्स ब्लॉक में तिल देन बाबाई टेक करें लब यू और बाई